So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत BHEL के साथ हम करेंगे। तो BHEL की अगर हम बात कर लें तो स्टॉक में मॉर्निंग में तो अच्छी तेज़ी हमें देखने को मिली, बट बाद में स्टॉक में एक गिरावट आनी स्टार्ट हो गई। वही अगर हम बात कर लें तो BHEL में हमें 197.80 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग आज देखने को मिल जाती है। साथ ही रिटर्न की अगर बात की जाए तो यहाँ पर नेगेटिव रिटर्न स्टॉक में आज हमें देखने को मिले। अ, शेयर की अगर बात कर लें तो एक रुपये अस्सी पैसे के अराउंड, एक रुपये पचासी पैसे के अराउंड, अ, स्टॉक जो है आज हमें गिरता हुआ भी नज़र आया है। 0.93% की ये गिरावट रही। और वही अगर हम बात कर लें तो स्टॉक में मॉर्निंग में तो यहाँ पर एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी। स्टॉक गैप अप ओपन हुआ था और इसने हाई भी लगाया था यहाँ पर दो सौ एक रुपये पचानवे पैसे के राउंड तक का। और वही अगर देखें उसके बाद स्टॉक में गिरावट आनी स्टार्ट हो गई। यहाँ पर अगर देखा जाए तो पिछले पाँच दिनों से स्टॉक में काफ़ी हद तक फ्लक्चुएशंस नज़र आ रहे हैं। कभी स्टॉक में एक अपसाइड का मूव देखने को मिलता है तो कभी स्टॉक अगर देखें तो डाउन साइड की ओर भी ट्रेड करने लग जाता है। एक महीने की बात करें तो उन्नीस रुपये नब्बे पैसे स्टॉक बढ़ा है, छः महीने में एक सौ तीन रुपये। तो ये कुछ बढ़त भी हमें इन पर्टिकुलर शेयर्स में देखने को भी यहाँ पर मिली है। तो यहाँ पर अगर देखें तो हाल ही में BHEL ने एक बड़ी कंपनी को एक बड़ा ऑर्डर दिया है। और यहाँ पर अगर देखा जाए IT, एक IT stock है एक, अ, सात परसेंट की बढ़त उस IT stock में हमें देखने को मिली। कंपनी यहाँ पर अगर BHEL की बात करें तो BHEL ने इस IT company को एक सौ सैंतीस करोड़ का यहाँ पर एक प्रोजेक्ट दिया है, जिसके चलते यहाँ पर अगर देखें तो इस पर्टिकुलर शेयर में एक बढ़त देखने को मिली। तो यहाँ पर BHEL की ओर से एक, अ, बड़ी यहाँ पर डील साइन की गई है। कंपनी का नाम क्या है? Dyne Acons system and solution limited company का नाम है और इसे BHEL की ओर से एक प्रोजेक्ट दिया गया है, तो जिसके ऊपर यहाँ पर अगर देखें जिससे स्टॉक में एक बढ़त हमें देखने को मिल गई। और ये प्रोजेक्ट अगर देखिए कॉन्ट्रैक्ट जो है पाँच साल के अराउंड का रहने वाला है, तो एक बड़ी डील यहाँ पर BHEL की ओर से की गई है। ठीक है, अब बारी आती है वॉल्यूम की कि BHEL में वॉल्यूम किस तरीके से काम कर रहा है। और वॉल्यूम की अगर बात कर लें तो बिल्कुल यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो तीन करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें स्टॉक में देखने को हमें मिल जाता है।
और साथ ही अगर बात कर ले एस्टरडे की तो एस्टरडे भी थ्री करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को यहाँ पर मिल रहा है। तो शेयर में अगर आप देखोगे तो हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पर बाइंग हो रही है, स्टॉक को यहाँ पर बाय किया जा रहा है, तो इसको लेकर भी आप यहाँ पर पॉजिटिव रह सकते हो। साथ ही हम आगे बढ़ते हैं, स्टॉक में अगर बात करें वॉल्यूम की तो यहाँ पर सॉरी कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी अगर आप देखोगे तो पॉजिटिव नज़र यहाँ पर आ रहे हैं। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की बात करें तो इसमें 75% लोग स्टॉक में पॉजिटिव यहाँ पर नज़र आ रहे हैं और 25% लोगों की ओर से स्टॉक में सेल करने के लिए भी कहा जा रहा है। तो ज़्यादातर लोग स्टॉक में पॉजिटिव हैं, तो एक अच्छी चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है। और वही अगर देखा जाए इसके लेवल्स पे अब हम फोकस करते हैं कि लेवल्स किस तरीके से स्टॉक में काम कर रहे हैं और हमें किन पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो हम आ जाते हैं BHEL के लेवल्स के ऊपर। तो पहले तो हम डिस्कस करेंगे इसे फाइव मिनट के चार्ट फ्रेम पर कि फाइव मिनट के चार्ट फ्रेम पर स्टॉक में क्या चीज़ हमें देखने को मिल रही है। तो कल जो लेवल की हमने बात की थी उसके हिसाब से स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया और उसके बाद अच्छे रिटर्न्स भी देखने को मिले। और यहाँ पर हमने कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स डिस्कस किए थे। पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर अगर मैं आपको बताऊँ तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि स्टॉक में पहले तो हमें काफ़ी टाइम तक वेट करना पड़ा कि ये जो जिस पर्टिकुलर लेवल से रिजेक्शन इसे मिल रहा है उस लेवल को ये ब्रेक करे। तो यहाँ पर आप देखोगे इस पॉइंट से स्टॉक में हमें पहले गिरावट देखने को मिली थी। दो सौ चार रुपये का जो लेवल है, एक आईएमपी लेवल है, दो सौ चार रुपये के लेवल से स्टॉक में पहले यहाँ से भी हम गिरावट फेस कर चुके हैं और यहाँ से भी गिरावट फेस हम कर चुके हैं। तो ये दो जो लेवल है ये काफ़ी हद तक आईएमपी लेवल है हमारे लिए। उसके बाद यहाँ पर डाउन साइड की ओर से अगर देखें तो ये one ninety eight, one ninety seven के अराउंड के अराउंड का ये लेवल है। यहाँ पर एक सपोर्ट का काम भी कर रहा था ये शेयर। तो इसके चलते अगर देखें तो यहाँ से स्टॉक में एक बड़ा फॉल हमें देखने को मिला, यहाँ से एक गिरावट हमें देखने को मिली और उसके बाद जो ये स्टॉक है साइडवेज यहाँ पर जाना स्टार्ट हो गया। साइडवेज जाने के साथ साथ मैंने और एक चीज़ कही थी कि साइडवेज भले ही ये शेयर है बट ऊपर से इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन का भी ये रिजेक्शन ले रहा है और साथ ही एक आईएमपी रेजिस्टेंस का काम भी यहाँ पर ऊपर की ओर से हो रहा है। तो एक कुछ पॉइंट्स थे जो हमने इस पर्टिकुलर शेयर में डिस्कस किए थे, ठीक है। तो यहाँ पर इन्हीं लेवल्स को ध्यान में अगर आप देखोगे तो स्टॉक में इन्हीं पॉइंट से काफ़ी बार ये स्टॉक ने रिजेक्शन लिया। तो हमने एक चीज़ यहाँ पर बताई थी आपको कल के वीडियो में भी कि ए स्टॉक अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो अच्छे रिटर्न मिलेंगे और एग्जैक्टली कल ये लेवल ब्रेक हुआ भी। कल स्टॉक में अगर देखिए एक ब्रेकआउट यहाँ पर हमें मिला भी, तो यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो ब्रेकआउट के बाद अच्छे रिटर्न देखने को मिले थे। तो ब्रेकआउट के बाद हम उम्मीद कर रहे थे कि यही से स्टॉक में एक बड़ा मोमेंटम आएगा, two hundred and, two hundred and six के अराउंड ये स्टॉक जा सकता है, ऐसा हम उम्मीद कर रहे थे। बट यहाँ से स्टॉक अगर देखें आज थोड़ा साइडवेज हो गया, थोड़ा बहुत उछाल मॉर्निंग में देखने को मिला, बट उसके बाद स्टॉक में गिरावट आनी स्टार्ट हो गई। तो कल के लिए क्या स्ट्रैटेजी स्टॉक में आपको रखनी चाहिए, कल के लिए क्या लेवल्स हैं, किन लेवल्स के ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। तो ऊपर से अगर देखिए इस ट्रेड लाइन के ऊपर तो आप ध्यान रखना ही रखना, क्योंकि ये ट्रेड लाइन एक रिजेक्शन का काम कर रही है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है और साथ ही ये लेवल के बारे में भी आपको जानना चाहिए। ये लेवल भी एक आईएमपी लेवल है, आ, क्योंकि यहाँ पर अगर देखिए इस लेवल का ब्रेकडाउन आया, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर की ओर भी गया, सपोर्ट आज इसने यहीं पर लिया और क्लोजिंग भी इसी लेवल पे दी। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये एक आईएमपी लेवल है, ठीक है, एक आईएमपी लेवल है ये, इसके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। और यहाँ से अगर स्टॉक में ब्रेकआउट मिल जाता है तो स्टॉक में एक उछाल भी हमें देखने को मिल सकता है। स्टॉक में अगर देखें तो दो सौ एक रुपये के अराउंड तक का टारगेट इजी कल अचीव होता हुआ भी हमें नज़र आ सकता है। एक एसेंडल सॉरी एक डिसेंडल टाइप ट्रायंगल बनाने की कोशिश कर रहा है तो स्टॉक में कल वेट करना ब्रेकआउट का। ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में यहाँ से एक बड़ा उछाल हमें देखने को मिलने वाला है। इस चीज़ को लेकर भी आप ध्यान रख सकते हो। साथ ही आप यहाँ पर ये भी देखो तो ये एक पॉलिन फ्लैग टाइप पैटर्न बना पैटर्न बनाने की भी कोशिश यहाँ पर हो रही है। तो ऊपर के टारगेट हमारे क्लियर हैं, दो सौ छः रुपये का टारगेट भी हम रख रहे हैं। और साथ ही अगर देखें तो स्टॉक में एक डिसेंडल टाइप ट्रायंगल ऑलरेडी बन रहा है, तो एक ब्रेकआउट के बाद उम्मीद कर रहे हैं कि स्टॉक में एक बड़ी बढ़त हमें देखने को मिले और बड़े लेवल्स भी यहाँ पर अचीव हो तो हम उम्मीद कर रहे हैं कि यहाँ से एक बड़ा मोमेंटम देखने को मिले। और 206 का लेवल अगर ब्रेक होता है तो आने वाले टाइम में स्टॉक दो सौ पच्चीस रुपये के लेवल के अराउंड भी जा सकता है। तो ए लेवल हमने पहले ही डिस्कस करके रखे थे, पहले भी हमने इन चीज़ों के बारे में काफ़ी बार डिस्कशन किया था, क्योंकि यहाँ से अगर देखें स्टॉक ने एक बार सस्टेन किया हुआ है इस 225 के अराउंड का, 225 227 के अराउंड का लेवल है। इस पॉइंट से स्टॉक में पहले ऑलरेडी गिरावट हम फेस कर चुके हैं, तो इसीलिए इंपॉर्टेंट लेवल है। और 206 का जो लेवल है ये ब्रेक होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस पॉइंट से काफ़ी बार गिरावट आ चुकी है, तो ये लेवल अगर ब्रेक हो जाता है तो स्टॉक में हमें अच्छे रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। ऑलरेडी बड़े टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे, एक बड़े टाइम फ्रेम पर भी एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बन रहा है, तो ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में एक बड़ी बढ़त का हम वेट कर रहे हैं और ये बड़ी बढ़त जो है हमें आने वाले टाइम में देखने को मिलेगी भी, तो बिल्कुल हम वेट करेंगे। तो अब बारी आती है मुकेश अंबानी ने गेम पलट दिया है, गौतम गौतम अडानी को इन्होंने पीछे ढकेल दिया है वापस से। और वही अगर देखें गौतम अडानी से आगे निकले मुकेश अंबानी, नेटवर्थ सौ बिलियन डॉलर के पार इनकी हो गई है। और वही अगर देखें तो एक्सपर्ट का एक बुलिश यहाँ पर व्यू भी है मुकेश अंबानी के कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, तो इसके ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। तो यहाँ पर अगर देखिए रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के ऊपर इनकी ओर से पॉजिटिव रेटिंग दी जा रही है और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ भी यहाँ पे आने वाले टाइम में एक अच्छे पॉजिटिव रिटर्न दे सकता है। ऑलरेडी स्टॉक अच्छा रिटर्न दे चुका है और आने वाले टाइम में स्टॉक में अच्छे रिटर्न देखने को मिल सकता है। BONUS SHARE को देख लेते हैं। सालासर टेक्नो इंजीनियरिंग लिमिटेड की हम बात करें तो सालासर टेक्नो इंजीनियरिंग लिमिटेड की अगर बात की जाए तो स्टॉक में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बिल्कुल एक बोनस का अनाउंसमेंट हुआ है, फोर एस टू वन का बोनस कंपनी देने वाली है। एक्स बोनस डेट अभी तक अनाउंस नहीं हुई है, बट जल्दी एक्स बोनस डेट भी यहाँ पर अनाउंस होने वाली है। तो बिल्कुल यहाँ पर भी आप ट्राई कर सकते हो। फोर एस टू वन यानी एक शेयर के ऊपर चार बोनस के शेयर आपको मिल जाएगा। सो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस जरूर करना। बिना बिना एनालिसिस के इन पर्टिकुलर शेयर्स में आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाकर चेकआउट कर लेना। Thank you.